Bigg Boss के घर में हो रहे हैं बड़े बड़े खुलासे। रणवीर शौरी ने Pooja Bhatt के साथ अपने रिश्ते पर किया शॉकिंग खुलासा। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly और मैं हूं आपके साथ रजनी दुबे। भाई, bigg boss के घर में आए दिन बड़े बड़े नए नए खुलासे होते नजर आ रहे हैं। अब रणवीर शौरी ने कुछ ऐसे खुलासे कर दिए हैं जिसे सुनने के बाद हर कोई हैरान रह गया। Bigg Boss OTT season 3 की कंटेस्टेंट एक्ट्रेस Pooja Bhatt के बारे में उन्होंने बड़ा खुलासा किया है। जी हाँ, जब bigg boss ott season 3 के घर में Pooja Bhatt थी तो वो भी अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बहुत सारे खुलासे उन्होंने किए, अपने पापा को लेकर, अपने डाइवोर्स को लेकर। लेकिन रणवीर शौरी के साथ उनका क्या रिश्ता था उसके बारे में उन्होंने कभी भी कोई बात नहीं की। लेकिन अब इस सीज़न में रणवीर शौरी ने उनका नाम तो नहीं लिया, लेकिन इशारों इशारों में Pooja Bhatt के साथ उनका क्या रिश्ता था उसके बारे में उन्होंने बताया। खबर ये भी है कि Pooja Bhatt और रणवीर शौरी एक दूसरे को डेट कर रहे थे, वो लोग लिविंग रिलेशनशिप में भी रहते थे और ये दौर तब था जब Pooja Bhatt का डाइवोर्स हो रहा था और रणवीर शौरी आए थे। उसके बाद वो वीजे बने, कई सारी फिल्में की, लेकिन बाद में इनके रिश्ते में खटास आने लगी और रणवीर शौरी ने bigg boss में इन सारी चीज़ों का खुलासा भी किया है। लास्ट एपिसोड में वो बोलते नज़र आ रहे थे कि किस तरह से उनकी लाइफ में कोई थी जिसके साथ उनके रिश्ते काफ़ी ज़्यादा बिगड़ गए, उसके बाद ब्रेकअप हो गया, काफ़ी कुछ उनके ऊपर एलिगेशन भी लगाए गए। तो भाई Pooja Bhatt ही वो हैं जो रणवीर शौरी को डेट कर रही थी और कई सारे आर्टिकल भी आए थे रणवीर शौरी और Pooja Bhatt के रिश्ते को लेकर, कई सारे आर्टिकल भी आए थे और रणवीर शौरी ने कई इंटरव्यू में ये बात कही भी है। तो चलिए आपको बताते हैं आखिर क्या कुछ हुआ था रणवीर शौरी और Pooja Bhatt के बीच। एक इंटरव्यू में रणवीर शौरी ने Pooja Bhatt के साथ अपने रिश्ते पर बात करते हुए कहा था, आर्टिकल में लिखा गया था, मैं महेश भट्ट का बहुत सम्मान करता हूँ, मेरे मन में उनके लिए बहुत इज्जत है, लेकिन इस चीज़ का मेरे ऊपर गलत उपयोग किया गया, मुझे दबाया गया, मेरे साथ गलत व्यवहार हो रहा था और मैं परेशान हो गया था। वह दौर मेरे लिए बहुत बुरा था, मुझे मैनिपुलेट किया गया। हालांकि रणवीर ने इस इंटरव्यू में भी खुलकर कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन उस दौर पर खबर काफ़ी तेज़ आ रही थी कि Pooja Bhatt के भाई ने भी रणवीर शौरी के साथ मारपीट की थी, काफ़ी कुछ हुआ था। Pooja Bhatt ने भी रणवीर शौरी पर काफ़ी एलिगेशन लगाए थे कि काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, उसकी वजह से तमाशे करते हैं, काफ़ी कुछ हुआ था। उसके बाद Pooja Bhatt के साथ उनका ब्रेकअप हुआ, फिर कोंकणा सेन गुप्ता रणवीर शौरी की लाइफ में आई, फिर उनका डाइवोर्स हुआ। तो रणवीर शौरी का लाइफ भी काफ़ी उलझा उलझा सा है और जिस तरह से उन्होंने bigg boss के घर में Pooja Bhatt के साथ उनका क्या रिश्ता था, क्या कुछ हुआ, उन चीज़ों के बारे में उन्होंने खुलासा किया। अब देखना काफ़ी दिलचस्प होगा आगे आगे कौन से बड़े खुलासे होते हैं, कौन से पन्ने खुलते हैं, क्योंकि bigg boss का घर ही ऐसा है जिसमें खुलते हैं कई राज और वो राज भी खुलते हैं जो दुनिया वाले को नहीं पता होता है। वेल, आपको क्या लगता है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।